कर दूँ? हेलो बच्चों, आज मैं आपको संस्कृत के व्याकरण के विषय में कुछ बताने जा रही हूँ, जिसमें से सबसे पहले संस्कृत के मुख्य शब्द या वर्ण उनके बारे में बताती हूँ। पहला आता है ह्रस्व। ह्रस्व का अर्थ है छोटा। यहाँ छोटे का अर्थ आकार से नहीं होता, बल्कि उस वर्ण को बोलने वाले समय से होता है। ये स्वर हैं अ, ई, उ, ऋ और लिर तथा दूसरा दीर्घ। दीर्घ का अर्थ बड़ा बड़ा से होता है, जिसका अर्थ होता है बोलने वाले स्वरों में समय का ज़्यादा लगना। ये हैं आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। बच्चों, अब चलते हैं हम संस्कृत व्याकरण संधि। संधि का अर्थ सामान्य भाषा में संधि का अर्थ होता है जोड़ना। इस प्रकार संस्कृत में जब दो वर्णों को आपस में मिलाया जाता है, तब जो ध्वनि संबंधी परिवर्तन होता है, संधि कहलाता है। ठीक? परिभाषा। जब अत्यंत समीपवर्ती यानी पास-पास दो या दो से अधिक वर्णों को आपस में जोड़ने से किसी नियम के अंतर्गत होने वाले परिवर्तन को संधि कहते हैं। इसमें नियम का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। जैसे देव प्लस आलय, जुड़कर दोनों का जुड़कर बना देवालय। संधि के भेद यानी प्रकार। संधि तीन प्रकार की होती है। नंबर क स्वर संधि, व्यंजन संधि, घ ग विसर्ग संधि। स्वर संधि जब दो स्वरों का मेल होता है, अर्थात दोनों स्वर जब आपस में जोड़े जाते हैं, उसे स्वर संधि कहते हैं। अच्छा बच्चों, स्वर संधि के भेद। स्वर संधि मुख्य रूप से पांच प्रकार की होती है। नंबर का दीर्घ संधि।
नंबर ख, गुण संधि। नंबर ग, यण संधि। नंबर घ वृद्धि संधि और नंबर अणा अयाद संधि। ठीक? संधि कितने प्रकार की हो गई? पाँच प्रकार की। अब हम इसमें दीर्घ संधि, स्वर संधि में भी दीर्घ संधि के बारे में बताने जा रहे हैं। सूत्र है इसका, अकः सवर्णे दीर्घः। अका सवर्णे दीर्घः, अर्थात अका यानी अ, इ, उ, ऋ, लिर। कौन कौन से? अ, इ, उ, ऋ, लिर, चाहे ह्रस्व हो या दीर्घ। कौन कौन सा बताते हैं? ह्रस्व या दीर्घ। अका सवर्ण दीर्घ यानी अका आ से वर्ण से निकलने वाले सभी शब्द वर्ण जो हैं वो सवर्ण हो, एक जैसे हों, उसका दीर्घ हो जाता है। जैसे नियम के अनुसार ह्रस्व या दीर्घ, ह्रस्व या दीर्घ यानी अ, आ, इ, ई, उ, ऊ। समझ में आया? रिर, लिर स्वरों का सामान्य ह्रस्व या दीर्घ स्वरों से जोड़ने पर उनका दीर्घ रूप हो जाता है। दीर्घ रूप यानी अ, आ आ, इ, ई ई, उ उ ऊ, रिर रिर, लिर का लिर हो जाता है। इसे हम कहते हैं दीर्घ संधि। परंतु एक अपवाद है, लिर का कोई भेद नहीं होता, अर्थात लिर का लिर ही प्रयोग होता है। उदाहरण के लिए चलो हम उदाहरण पे आते हैं। दैत्य, य में, यह वर्ण में क्या है? अ, ह्रस्व आ प्लस अरे, इसमें क्या है? ह्रस्व अ, दोनों मिलकर के दैत्यारे, दैत्यारे। बोलने में शब्द में क्या लग रहा है? दैत्या रे, ह्रस्व आ ह्रस्व आ बराबर दीर्घ आ। ऐसे ही विद्या दीर्घ आ, आलय दीर्घ आ, विद्यालय आ प्लस आ बराबर बड़ा आ यानी दीर्घ आ। कमल, कमल यानी ह्रस्व आ दीर्घ आ, कमल ह्रस्व आ आकर यानी दीर्घ आ बराबर कमलाकर, ह्रस्व आ प्लस दीर्घ आ बराबर दीर्घ आ।
परीक्षा प्लस अर्थी, दीर्घ आ, अर्थी ह्रस्व परीक्षार्थी बराबर क्या हुआ? दीर्घ प्लस ह्रस्व बराबर दीर्घ। देखा, सभी में, सभी दीर्घ में परिवर्तित हो रहे हैं। आगे चलते हैं हम। ये तो हमारे हुए अ वाले। अब देखते हैं आगे ई, अते, ह्रस्व ई, ह्रस्व ई, ई और ई मिलकर के क्या हो गई? अतीव। ई प्लस ई ह्रस्व ई ह्रस्व ई बराबर दीर्घ ई। ऐसे ही रजनी, दीर्घ ई, यहाँ थी ह्रस्व, यहाँ है दीर्घ, प्लस ईस दीर्घ ई बराबर रजनीश। रजनी स आवाज में बोलेंगे तो ऐसा ही लगेगा जैसे कि जोड़ करके रजनीश। दीर्घ ई प्लस दीर्घ ई बराबर दीर्घ ई। मही प्लस इंद्र, देखो दीर्घ ई ह्रस्व ई, बदलाव आया। महेंद्र, दीर्घ ई प्लस ह्रस्व ई बराबर दीर्घ ई। ठीक, आगे चलते हैं। आ का हो गया, ई का चल रहा है। भानु, देखो ई का हो गया। अब हम आते हैं ऊ पे। भानु यानी ह्रस्व ऊ प्लस ह्रस्व ऊ, दोनों का बना दीर्घ ऊ, भानुदय। भानुदय। बार बार बोलोगे आवाज आपके मुंह से यही निकलेगी, भानुदय। ऊ ह्रस्व ऊ प्लस ह्रस्व ऊ बराबर दीर्घ ऊ। सरयू प्लस उर्मी, देखो दीर्घ ऊ दीर्घ ऊ दीर्घ ऊ और दीर्घ ऊ मिलकर के क्या बन गया? दीर्घ यू. ऊ प्लस ऊ बराबर ऊ। सरयूर्मी कैसे बना? सरयूर्मी। लघु उर्मी, ऐसे ही लघु घ पे उ की लगी रसु की उर्मी, दोनों मिलकर के बड़ा बन गए, दीर्घ बन गए। लघुर्मी, ऊ प्लस बड़ा ऊ यानी दीर्घ ऊ, ह्रस्व ऊ दीर्घ ऊ बराबर दीर्घ ऊ। बधू, दीर्घ ऊ प्लस ह्रस्व ऊ उत्सव, दीर्घ ऊ बधू, दीर्घ ऊ ह्रस्व ऊ उत्सव, बधूत्सव। ऊ प्लस यानी कि दीर्घ ऊ प्लस ह्रस्व ऊ बराबर दीर्घ ऊ। ठीक, अब लास्ट का बचता है अंतिम रे रे पितृ ऋणम।
देखो बच्चों, पितृ ऋ ऋणम, पितृ ऋणम अंतर लिखने में पितृ यानी कि हमने ऋ को ऋषि को ऐसे बनाया, ऋ ऋ को क्या कर दिया, बड़ा कर दिया, ह्रस्व को हमने दीर्घ में परिवर्तित कर दिया, क्या बन गया, पितृ ऋणम। ऋ प्लस ऋ बराबर दीर्घ ऋ, ह्रस्व ऋ ह्रस्व ऋ बराबर दीर्घ ऋ। ठीक, चलो आज इतना ही।